नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel I T I three sixty degrees में। जो काउंसलिंग का कॉलेज चूज़ करने का, एन एस टी I choose करने का या फिर I T O T choose करने का लिंक है वो एक्टिवेट हो गया है। चलिए मैं आपको जल्दी से बता देता हूँ आपको कॉलेज कैसे सेलेक्ट करना है। तो कॉलेज सेलेक्ट करने के लिए सबसे पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना होगा, जिसका ऑफिशियल वेबसाइट सभी को पता होगा, Nimi online admission dot in है। तो इसको जैसे हम क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर सी I T S दो हज़ार बीस एडमिशन साइट लिंक पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए काउंसलिंग राउंड, राउंड लिंक वन, तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे इस वाले पे। तो मैं क्लिक कर लेता हूँ, फिर मैं आगे बताता हूँ। मैं जैसे इस पर क्लिक करूँगा तो आपको यहाँ पर लॉगिन करने वाले पेज पे रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा। तो लॉगिन वाले पेज पे मैं अपनी रजिस्टर्ड मेल आईडी और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और कैप्चा डालकर आपको लॉगिन करके आगे बता देता हूँ कि आगे इंटरफेस कैसा आएगा और कैसे कॉलेज को चूज़ करेंगे। तो जैसे ही मैं लॉगिन करूंगा तो यहाँ पर देखिए रीडायरेक्ट टू डैशबोर्ड आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कैंडिडेट का नाम, यहाँ पर प्रोफाइल आप देख सकते हैं, रजिस्ट्रेशन नंबर देख सकते हैं। साथ में ही जो ये जो मैं जिसका बता रहा हूँ ये कारपेंटर ट्रेड का है और मेल कैंडिडेट है, ओबीसी इसकी कैटेगरी है और इसके 39 नंबर आए हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कारपेंटर ये चॉइस ऑफ स्टडी, यहाँ से आप जैसे ही रीसेलेक्ट ये वाला, जैसे आप किसी एन एस टी I को चूज करेंगे तो रीसेलेक्ट यहाँ पर इस वाले लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपका वो चॉइस ऑफ इंस्टीट्यूट है वो चॉइस करना शुरू हो जाएगा। उसके बाद अगर आप काउंसलिंग फ़ीस चॉइस करने के बाद अगर काउंसलिंग फ़ीस आप देना चाहते हैं तो इस लिंक पर क्लिक करेंगे। तो चलिए पहले मैं कॉलेज भर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताऊँगा कि काउंसलिंग फ़ीस को कैसे पेमेंट करते हैं। तो कॉलेज चूज़ करने के लिए यहाँ पर मैं क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करने के बाद एक, अ, अ, यहीं पे एक इंटरफेस खुल के सामने आ जा रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो जैसे यहाँ पर लिखा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं first five choice will be taken for allotment, मतलब पहली पांच चॉइस हैं वो अलॉटमेंट के लिए ली जाएंगी। यहाँ पर फिर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सेकंड भी एक मैसेज डिस्प्ले हो रहा है कि आप एक रैंकिंग डिस्प्ले होगी, उसके अकॉर्डिंग आप दो दिन के अंदर उसको अपनी चॉइस को ऊपर नीचे कर सकते हैं रैंकिंग के अनुसार। तो चलिए कॉलेज को मैं चूज़ करना बता दे रहा हूँ। जैसे फर्स्ट चॉइस पे मुझे जो चूज़ करना है तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा, फर्स्ट चॉइस यहाँ पर लिखा हुआ है तो यहाँ पर फर्स्ट चॉइस लिखा है, यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा। इसके साइड में एक आप देख सकते हैं यहाँ पर एरो लग के आ रहा है, तो यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा। तो मैं पहले आपको बता दे रहा हूँ एक बात, ये जो कैंडिडेट मैं जिसका बता रहा हूँ ये कारपेंटर का है। तो कारपेंटर के ऑल इंडिया में सिर्फ और सिर्फ दो N S T I central government के हैं और एक प्राइवेट NSTI है। तो इसके में जैसे ही मैं यहाँ पर ऑप्शन करूँगा तो इसमें तीन ही ऑप्शन आएंगे, तो इसको तीनों सेलेक्ट करने हैं। जिसकी फिटर ट्रेड है, इलेक्ट्रीशियन है, तो उसके बहुत ज़्यादा खुलेंगे। तो आप पहले से लिख के रख लीजिए कि आपको कौन से पहले पे चॉइस करना है, कौन से सेकंड पे चॉइस करना है, कौन सा थर्ड पे चॉइस करना है। आप ये मिस्टेक मत करना, जिसको आप पहले पे चॉइस करना चाहते हैं उसी को पहले पे रखिए, सेकंड पे जिसे रखना चाहता है उसी को सेकंड पे रखिए, जिसको आप थर्ड पे रखना चाहते हैं उसी को थर्ड पे रखिए। आप ऊपर नीचे मत करिए, जो प्रायोरिटी आपकी एडमिशन लेने की है आप उसी क्रम में सेलेक्ट करिएगा। तो चलिए मैं इस कैंडिडेट का फर्स्ट चॉइस मुझे जैसे चेन्नई लेना है, NSTI Chennai, तो मैं यहाँ पर चेन्नई पर क्लिक करूँगा। उसके बाद सेकंड चॉइस में यहाँ पर मैं इस पर जैसे क्लिक करूँगा तो ऑप्शन दो ही आएंगे। अब सेकंड में मुझे हावड़ा लेना है, NSTI Howrah, तो मैं हावड़ा पे क्लिक करूँगा। अब थर्ड चॉइस जो है वो मैं इसमें जो है प्राइवेट ITOT है ये, तो मैं चाहता हूँ कि प्राइवेट ITOT में ना डालूं क्योंकि मैं इतनी फ़ीस इस कैंडिडेट नहीं वेयर कर सकता है, तो इसलिए इसको प्राइवेट में सोच रहा हूँ कि नहीं डालूं। तो मैं इसमें सबमिट पे क्लिक करूँगा। तो जैसे ही मैं सबमिट पे क्लिक करूँगा तो देखिए ये ले नहीं रहा है, सारे प्राइवेट अगर आ रहा है तो वो भी इसमें आपको भरना है। तो मैं इसमें प्राइवेट पे क्लिक भी करूँगा क्योंकि आगे ये ऑप्शन ले नहीं रहा है। उसके बाद मैं सबमिट करूँगा। अगर जिनकी फिटर इलेक्ट्रीशियन है तो उनकी और फैशन डिज़ाइन टेक्नोलॉजी है जिसके पाँच से ज़्यादा NSTI है, ITOT और NSTI दोनों मिला के, तो यहाँ पर उसकी जो चॉइस है, जो फर्स्ट सेकंड थर्ड यहाँ पर तीन आ रही हैं, उसके में सेलेक्ट चॉइस फोर फाइव सिक्स सेवन ऐसे करके आगे बढ़ जाएगी। तो अभी इसके फ़िलहाल तीन ही NSTI हैं, इसलिए इसकी तीन ही चॉइस आ रही। मैंने तीनों को फिल कर लिया, मैं सबमिट करूंगा। सबमिट करने के बाद देखते हैं कि आगे क्या होता है। तो देखिए सबमिट करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर मैसेज डिस्प्ले हो रहा है NSTI जो चेन्नई है, इसमें जो जनरल सीट है वो 28 है और OBC की सीट है वो 19 है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। और साथ में ही जो NSTI Howrah है उसमें लिखा है कि देखिए यहाँ पर एक मैसेज डिस्प्ले हो रहा है कि NSTI Howrah, यहाँ पर एक मैसेज डिस्प्ले हो रहा है कि pay counselling fees to check change and check, मतलब आपको काउंसलिंग फ़ीस आपको पे करना है, उसके बाद आप चेंज कर सकते हैं और चेक कर सकते हैं कि आपकी रैंकिंग क्या है। तो कौन से ये जो NSTI है कॉलेज चूज़ करने का है, ये फ़िलहाल मैंने आपको बता दिया कैसे आपको सेलेक्ट करना है। काउंसलिंग फ़ीस को अगर आप देने के लिए यहाँ पर आप क्लिक करेंगे पे काउंसलिंग फ़ीस पर, तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद देखिए आपको एक पेमेंट का गेटवे मिल जाएगा देखने के लिए, जिसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं कि टी आई डी है और बाकी यहाँ पर एप्लीकेशन है, अमाउंट वन थाउजेंड है यहाँ पर लिखा हुआ, किसके नाम पे बिलिंग होगी, क्या एड्रेस है, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। एड्रेस जो आपके फॉर्म से ही ऑटोमेटिक आ जाएंगे। आपको क्या करना है, इस चेक बॉक्स जो है इस चेक बॉक्स पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद पे नाउ पे क्लिक करना है। तो मैं चेक बॉक्स पे क्लिक करके पे नाउ पे क्लिक करता हूँ और आगे का इंटरफेस खुल के सामने आ जाएगा। क्या है नया इंटरफेस मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर देखिए आप देख सकते हैं कि वन थाउजेंड रुपये ले रहा है ये, और ऑर्डर अमाउंट और कन्वेंस फीस वगैरह कुछ नहीं ले रहा है इसमें, सिर्फ वन थाउजेंड आपको पे करना है। बाकी आपका एड्रेस वगैरह जो भी चीज़ें हैं वो सारी इससे ले ली जाएंगी। अब यहाँ पर पेमेंट करने का ऑप्शन आपको क्या क्या मिल सकते हैं, देखिए यहाँ पर credit card, debit card, net banking, cash card, mobile Paytm, wallet, और ये और भी यहाँ पर नीचे देख सकते हैं यूपीआई से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। तो फिलहाल नेट बैंकिंग से जैसे करना है तो यहाँ पर बहुत सारी बैंक हैं, आप सेलेक्ट कर लीजिए जो आपकी बैंक है उस बैंक से आप यहाँ पर पेमेंट कर सकते हैं। तो पेमेंट करना फिलहाल मैं अभी आपको बता नहीं रहा हूँ, सारे बच्चे पेमेंट कर लेंगे क्योंकि सारे बच्चों ने फॉर्म इससे पहले डाला होगा, कहीं ना कहीं पेमेंट किया होगा ऑनलाइन, तो पेमेंट आप कर लेंगे। फिलहाल इस वीडियो में मैंने आपको बता दिया कि आपको NSTI College kaise select करना है, तो आप NSTI College select कर लीजिए और दो दिन के अंदर आप कभी भी फ़ीस सबमिट कर सकते हैं। तो अलग से मैं एक वीडियो फ़ीस सबमिट करके भी बताऊंगा, उसके बाद आपको यहाँ पर क्या शो कर रहा है, क्या शो करेगा फीस सबमिट करने के बाद, वो भी मैं आपको बताऊंगा कैसे आपकी रैंकिंग यहाँ पर डिस्प्ले करेगी। तो आशा करता हूँ कि आप सभी लोग जल्दी से जल्दी अपनी NSTI College की चॉइस कर लेंगे, फीस पेमेंट भी आप लोग कर लेंगे, मैंने बता दिया कैसे करना है, तो आप फीस पेमेंट भी कर लेंगे। और भी कुछ आपको अगर समझ में ना आए तो आप कमेंट्स कर सकते हैं, व्हाट्सअप ग्रुप से जुड़े हैं तो मेरे व्हाट्सअप नंबर पर भी कमेंट्स कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत आती है तो पूछ सकते हैं। तो आशा करता हूं कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।